Welcome back. देखिए आज हम लोग बात करेंगे permutation के चैप्टर में कि sum of all numbers formed under different condition आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। मतलब आपको कुछ डिजिट दे रखता है, उस डिजिट से आप जो भी नंबर्स बना सकते हो उन सारे नंबर्स का सम क्या होगा। तो डेफिनेटली एक अच्छा क्वेश्चन है ये एग्जाम पर्पज से और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी होता है। इससे एमसीक्यूज़ भी आते रहते हैं एग्जाम में। तो मैं आज बात करने वाला हूँ आपको आपको पता है कि इसको अगर हम लोग सिस्टमेटिकली बनाएंगे तो थोड़ा सा तो हल्का थोड़ा लेंदी होता है, ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है, बट ठीक है हाँ, लेकिन एमसीक्यूज़ में करना होता है तो आपको एक शॉर्ट तरीका चाहिए होता है। तो उसके लिए मैं आपको रिजल्ट बता दूंगा, कैसे अप्लाई करते हैं वो भी बता देंगे, ठीक है। तो दोनों के लिए हो जाएगा, जिनको देखना है कि क्या सिस्टमेटिक इसका तरीका होगा, कॉन्सेप्ट क्या होगा वो भी मैं बात कर लूँगा, इसके रिजल्ट्स क्या होंगे वो भी बात कर लूँगा। तो वन बाई वन आप देख लो, ठीक है। तो पहले मैं रिजल्ट बता देता हूँ आपको, रिजल्ट बता लेते हैं, फिर उसके बाद कोई क्वेश्चन लेकर के हम लोग क्विकली ये देख लेंगे कि कॉन्सेप्ट से कैसे बनेगा और एमसीक्यू से कितना जल्दी बन सकता है, राइट। तो आप लास्ट तक देखते रहो, बहुत मज़ा आने वाला है। तो देखते हैं पहले आपका, देखें यहाँ पर रिजल्ट है। तो ये जो रिजल्ट है ना, फर्स्ट रिजल्ट जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, याद रखिएगा कि चूँकि जब भी आपको डिजिट देता है तो डिजिट्स में दो तरह की बातें होती हैं, ठीक है। permutation में आपको मैंने बताया भी है कि permutation दो तरह का होता है, या तो आप उसको आपको अलाउ करता है कि आप रिपीटेशन कर सकते हो, डिजिट को रिपीट कर सकते हो, ठीक है, या आपको बोलता है कि आपको जो भी नंबर बनाना है वो क्या बनाना है, वो विदाउट रिपीटेशन बनाना है। तो मैं वन बाई वन बात करूंगा। तो मैं पहले बात कर रहा हूँ विदाउट रिपीटेशन वाली, ठीक है, विदाउट रिपीटेशन। तो अच्छे से देखिएगा, बहुत ही मज़ा आने वाला है आपको, ठीक है। विदाउट रिपीटेशन देख लेते हैं। देखो रिजल्ट आपका सामने ये है, क्या बोलता है, right, the sum of num the sum of the digits in the unit place of all numbers formed with the help of non-zero digits a1, a2, an taken all at a time is, ठीक है। तो दो तीन बातें याद रखनी है कि अगर आपको सारे डिजिट को ऑल एट ए टाइम लेना है और डिजिट्स क्या है, नॉन जीरो है, याद रखना, ठीक है। ये नॉन जीरो का अपना इंपॉर्टेंस है, क्या इंपॉर्टेंस है मैं भी बात करने वाला हूँ, ठीक है। तो अगर सारे नॉन जीरो डिजिट्स हैं तो जो सम ऑफ डिजिट होगा इन यूनिट प्लेस, ठीक है, यूनिट प्लेस भी देख लो आप अच्छे से, यहाँ पे यूनिट प्लेस दे रखा है, ठीक है। आपको पता है कि कोई भी आप जब नंबर बनाते हो तो उसमें unit place, ten place, hundred, thousand इस तरह का प्लेस होता है, ठीक है। तो यूनिट प्लेस में जो सम ऑफ डिजिट मिलेगा मेरे को, ठीक है, वो क्या मिलेगा, वो मिलेगा n minus one into this, ठीक है। तो इसको मैं शॉर्ट में ऐसे लिख सकता हूँ कि ये क्या है, तो ये है आपका एन माइनस वन क्या है, ये है आपका नंबर ऑफ अकरेंस, ठीक है, number of occurrence, occurrence of non zero digit, ठीक है, ऑफ नॉन जीरो डिजिट, ठीक है, ये है। और इनटू क्या है, ये क्या है, ये आपका है sum of digit, sum of digits, ठीक है। तो मैं बिल्कुल आपको समझा देता हूँ उसको, इसको तो पहले आप याद कर लो कि अगर आपको किसी भी प्लेस का, स्पेशली यूनिट प्लेस का अगर आपको निकालना है तो आप डेफिनेटली इस फॉर्मूला से अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। मैं एक क्विक एग्जांपल ले लेता हूँ, आपको ज़्यादा क्लियर होगा। जैसे मान लो मैं ले लेता हूँ कि मेरे पास में फोर डिजिट है, वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब इससे जो भी नंबर्स बनते हैं आपको उसका टोटल सम फाइंड आउट करना है। कैसे फाइंड आउट कर पाओगे, ठीक है। पहले आप देख लो कि नंबर आपको क्या क्या बनेगा। जैसे वन टू थ्री फोर यहाँ पे आपको दिख रहा है, फिर आप यहाँ पे चाहो तो इस तरह से टू थ्री वन फोर बना सकते हो, ठीक है। फिर आप यहाँ पे इसी तरीके राइट, या मान लो फोर थ्री वन टू, ऐसा ये सारे नंबर्स पॉसिबल हैं, राइट, जो आपको बन सकते हैं, जिसको आप बना सकते हो वन फोर टू थ्री ऐसा बन सकता है। तो अब आप देखोगे ना, जैसे ये तो ऐसे सारे बहुत सारे नंबर्स बनते जाएंगे, ठीक है। अब जितने भी नंबर बनते हैं, जैसे ये आपका हो गया one thousand two hundred thirty four, two thousand three hundred fourteen, ये आपका हो गया three thousand four hundred twenty one, ये आपका हो गया चार हज़ार तीन सौ बारह, एक हज़ार चार, तो इस तरह का बहुत सारा नंबर बनेगा, ठीक है। अब देखो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, याद रखो कि जब भी आप ये मैंने आप पहले ये निकालोगे भाई कि यूनिट प्लेस में कुल कितना इसका सम कितना है। जैसे मान लो मैं दो नंबर को ऐड करता हूँ, ठीक है, बिल्कुल आपको आसानी से समझाने वाला हूँ, बहुत मज़ा आएगा आपको। टू वन फोर इसको मैं ऐड कर देता हूँ, क्या हो गया, ये आपका हो गया थ्री फोर सेवन, ये हो गया आपका टू वन थ्री, ये हो गया आपका टू वन थ्री, राइट। तो इन दोनों का सम क्या हो गया, थ्री हंड्रेड थर्टी सेवन। एक्चुअली ये क्या है तो आपको पता है कि थ्री इंटू हंड्रेड है प्लस थ्री इंटू टेन है प्लस सेवन है, यानी ये कि जो यूनिट प्लेस है, ठीक है, यूनिट प्लेस का सम आपने निकाला, यूनिट प्लेस का आपने सम निकाल लिया तो क्या आ गया सेवन। फिर आपने इसका सम निकाल लिया सेकंड टेन प्लेस का, ठीक है, ये मेरा टेंथ प्लेस है। फिर आपने निकाल लिया किसका, फिर आपने निकाल लिया हंड्रेड प्लेस का, ठीक है। तो इस तरीके से आपने काम किया यहाँ पे है, ठीक है। अब देखो तो ये तो हो गया आपका एक जनरल जो आप दो वैल्यू को सम करते हो तो, लेकिन ना permutation के चैप्टर में क्या मज़ा आता है, देखो जब आपको बोलता है ना कि आप सम ऑफ डिजिट्स बताइए ऑल दी नंबर्स का, ठीक है, मतलब जो भी नंबर बन सकता है, देखो जो भी नंबर बनेगा तो और जितने भी सारे नंबर बन सकते हैं, तो जब हम लोग ऑल पॉसिबल नंबर पे बात करते हैं तो डेफिनेटली फॉर ईच प्लेस आपको क्या होगा, वन भी आएगा, टू भी आएगा, थ्री भी आएगा, फोर भी आएगा, अगर मैं इस वन टू थ्री फोर वाले नंबर की बात करूं, ठीक है, सब कुछ आएगा। अब ये है कि ये एक से ज़्यादा बार आएंगे, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो फोर आपका टू टाइम्स आ रहा है, ठीक है, तो टू ही टाइम्स नहीं आएगा, जितना भी पॉसिबल नंबर है सबको मैं लिख दूँ अगर, तो उसमें बहुत सारे नंबर आएंगे। अब टोटल पॉसिबल नंबर क्या होता है ये आप निकालने जानते हो, तो पहले आप निकाल लो कि ऑल पॉसिबल नंबर्स, ठीक है, कितने होंगे इस फोर डिजिट के, तो ये four P four P four होंगे, ठीक है। अभी भी मैं नो विदाउट रिपीटेशन की बात कर रहा हूँ, तो ये फोर पी फोर होंगे, तो ये टोटल निकाल लेना आप, ये फैक्टोरियल फोर आ गया, ये आपका आ गया ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर टोटल जो है नंबर बनेंगे ना। यहाँ पे मैंने कितना लिखा है, one two three four five लिखा है, इस तरह का आपको चौबीस नंबर बनेगा। अब इस चौबीस नंबर में चार कितने बार आएगा, तो अब देखो चाहे फोर हो, वन हो, टू हो, थ्री हो, सारा सारे क्या है, चूँकि इसमें कोई जीरो तो है नहीं, तो सारे क्या है, सारा आपका इक्वली लाइकली है फॉर द अकरेंस, ठीक है। तो ईच नंबर मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ क्या, each digit, each digit one two three four, ठीक है, is equally likely, Equally likely to be occurred, okay, to be occurred, है ना। ये इक्वली लाइकली है कि कोई भी अकर कर सकता है, कोई भी आ सकता है किसी भी पोजीशन पे। यहाँ पे फोर नंबर है, ठीक है, तो आप इसको ऐसे कर सकते हो कि तो ईच नंबर का अकरेंस क्या होगा, देयरफॉर तो ट्वेंटी फोर को हम लोग फोर से डिवाइड कर देंगे, टोटल ट्वेंटी फोर था, यहाँ पे हमारे पास में फोर डिजिट है तो सिक्स आ गया, ठीक है, six occurrences, occurrences for each digit, ठीक है, फॉर ईच डिजिट। तो याद रखिए किसी भी प्लेस में, ठीक है, अगर वन है तो वन छः बार आएगा, दो भी छः बार आएगा, तीन भी छः बार, चार भी छः बार। तो अब इंपॉर्टेंट क्या है याद देखो, तो इंपॉर्टेंट ये है कि मैं इसको सम कर लेता हूँ, ठीक है, इसका सम क्या आ जाएगा, इसका सम आ गया आपका वन टू थ्री फोर यानी टेन आ गया सम, इसका सम, और सारा ही सा, सारे छः छः बार आ रहे हैं ना, सारे सिक्स टाइम्स आ रहे हैं, तो टोटल जो सम हो जाएगा एक प्लेस का वो क्या हो जाएगा, वो सिक्स इंटू टेन हो जाएगा, सिक्सटी। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि वन सिक्स टाइम्स आ रहा है, टू मेरा सिक्स टाइम्स आ रहा है, थ्री मेरा सिक्स टाइम्स और फोर मेरा सिक्स टाइम्स। आप चाहो तो फिर सिक्स को आप कॉमन ले लेना, तो वही बात हो जाएगी जो मैंने अभी आपको बताया। ये आपका अंदर में टेन है तो टोटल आपका सिक्सटी आ जाएगा, राइट, सही है जी। तो यूनिट प्लेस का अगर सम निकालेंगे तो सिक्सटी आएगा, इसी तरीके से इसका भी सिक्सटी आएगा, इसका भी सिक्सटी, इसका भी सिक्सटी, चूँकि आप सारे पॉसिबल नंबर पे बात कर रहे हो और सारे पॉसिबल नंबर में क्या है, सारे ही डिजिट आएंगे, बस उनका ऑर्डर आगे पीछे होगा, राइट। अब ऐसे केस में आप इसका अगर टोटल सम निकालोगे तो टोटल सम कैसे निकालेंगे, तो काफ़ी इजीली आप निकाल सकते हो। मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको कि आप टोटल सम निकालना है, सपोज करो इसी का, है ना, जो मैंने आपको नंबर यहाँ पे बताया, तो टोटल सम कैसे आ जाएगा, तो सिंपली आप इसको कर दोगे कैसे, सम, सम ऑफ नंबर्स हो जाएगा आपको, सम ऑफ नंबर्स, ठीक है, नंबर्स क्या आ जाएगा, ऑल नंबर्स, जो भी नंबर पॉसिबल है तो वो आ जाएगा। आप ऐसे कर लोगे, सिक्सटी ले लोगे, ठीक है, अब यूनिट प्लेस पे वन लेंगे, फिर टेंथ प्लेस आएगा, फिर आपका हंड्रेड प्लेस आएगा, फिर आपका थाउजेंड प्लेस आएगा, ठीक है, तो सबके लिए सिक्सटी ही, तो आप इसको आप फाइनली ऐड कर लोगे तो देखो कितना जल्दी आपका आंसर आ जाता है, बहुत जल्दी आप कर पाओगे, राइट। तो मैं क्या आपको बता रहा था कि एक्चुअली जो यूनिट प्लेस होता है तो वो आप अगर इस फॉर्मूला से सीख जाते हो, और ये क्या है, simply number of occurrence of non zero digit, number of occurrence यानी वो कितने बार आएगा, जैसे यहाँ पे छः बार आ रहा था, ठीक है, तो आपको इससे मल्टीप्लाई कर देना है किसको, सम ऑफ जो भी डिजिट्स दे रखे हैं नॉन जीरो उसको, तो आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपका सिक्सटी आ जाएगा। तो definitely this is the sum of unit place. अब देखो सम ऑफ यूनिट प्लेस निकल गया, तो चूंकि ये यूनिट प्लेस है तो इसको आप वन से मल्टीप्लाई करते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता वन से मल्टीप्लाई करने से, सो इट इज़। अब इसी को अगर मैं अगर टेन प्लेस में निकालना चाहता हूँ, सम ऑफ ये sum of digit in ten places, तो मैं क्या करूँगा, मैं ये पूरा ले लूँगा वैल्यू, ठीक है, ये मैं पूरा वैल्यू ले लूँगा ए वन ए टू से लेकर के ए एन तक, और मैं इसको टेन से मल्टीप्लाई कर दूंगा। अगर हंड्रेड प्लस की बात होगी तो मैं इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा, लाइक that, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया है। तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला हो जाता है कि आप यूनिट प्लेस का निकाल करके इसी तरीके से आप सारे प्लेसेस के निकाल करके सिंपली ऐड करके आप निकाल सकते हो। तो ये एक्चुअली, एक्चुअली क्या है, मदर फार्मूला है मेरा, मदर रिजल्ट है पूरे इस, अ, अ, जो है, अ, टॉपिक का, ठीक है। बात समझ में आ गई आपको। तो अब डेफिनेटली आप देख सकते हो यहाँ पे कि जो दूसरा रिजल्ट है वो क्या है, तो वो है आपका sum of all n digit numbers that can be formed using the digit इतना। तो अब सम का फॉर्मूला क्या आ जाएगा, ये तो आपका sum of digit in unit place था ना। अगर पूरे सम की बात करूं तो देखो ये फॉर्मूला हो जाएगा सिंपली, ठीक है, मतलब वही आपको लेना है, लेकिन यहाँ पे ये फैक्टर लगा हुआ है। तो आप देखो एक्चुअली क्या है, एक्चुअली जो मेरा सिक्सटी आया था वो कह सकते हो कि ये वैल्यू आया था जो मैंने यहाँ पे सिक्सटी लिखा है, ठीक है, ओके, कि नंबर ऑफ अकरेंस से हम लोगों ने क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया था किसको, सम को, ठीक है, सम को हम लोगों ने नंबर ऑफ अकरेंस से मल्टीप्लाई कर दिया, राइट। तो यहाँ पे ये क्या है, ये आपका नंबर ऑफ अकरेंस है, ये आपका यूनिट डिजिट है। तो आपने जहाँ यूनिट डिजिट को का, का सम निकाल लिया, यूनिट प्लेस का सम आपने निकाल लिया, ठीक है, तो यूनिट प्लेस का सम में ही हम लोग क्या करेंगे, इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, राइट। अब आप देख सकते हो यहाँ पे कि जैसे इसका मतलब क्या होता है मैं आपको बता दूं। इसको अगर मैं लिखना चाहूँ तो ये क्या है, ये आपका ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है, जीपी सीरीज़ है, ठीक है। ए फर्स्ट टर्म आपका वन है, कॉमन रेशियो टेन है और टोटल यहाँ पे फोर टर्म है, ठीक है। ये टेन है, ये टेन स्क्वायर है, ये आपका टेन का पावर क्यूब है, तो फोर टर्म है। So ten to the power four minus one divided by ten minus one, ये हो जाता है। तो ये जो है टेन माइनस वन, इसी को आप क्या लिख सकते हो, इसी को आप लिख सकते हो नाइन, ठीक है। तो ये आपका नीचे में नाइन हो गया। तो एग्जैक्टली यही चीज़ लिखा गया है कंप्लीट सम के लिए, बस यहाँ पे क्या है आपको ये ले लिया गया है स्ट्रक्चर। सो यहाँ पे इस स्ट्रक्चर से मल्टीप्लाई कर दोगे आप, अगर एन डिजिट है तो आप ten to the power n minus one divided by nine कर देना, और ये जो यूनिट प्लेस वाला सम था उसको मल्टीप्लाई कर देना, आपको टोटल जो नंबर्स चाहिए सबके सम निकल जाएंगे, ठीक है। Sum of all possible numbers सबके निकल जाएंगे, ठीक है। ये कब ध्यान रखना कि इसमें जो है सारा ही आपका नॉन जीरो डिजिट होगा तब, ठीक है। अगर कोई आपका जीरो डिजिट हो जाता है, अगर हो सकता है ना, क्योंकि जो अच्छा क्वेश्चन होता है उसमें क्या होता है, आपको एक जीरो देता है डिजिट के, एक जीरो डिजिट भी है, तो वहाँ पे मामला थोड़ा सा चेंज करता है, तो उसके लिए भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मान लो, तो उसके लिए ये फॉर्मूला दे रखा है, देखो यहाँ पे कि अगर आपका कोई एक जीरो डिजिट है, if one of term is zero digit, अगर कोई आपका जीरो डिजिट है, राइट, तब देन क्या होगा, तो देन आपका जो सम है वो ये हो जाएगा। कुछ नहीं करना, आप पूरा जो सम है वो ले लेना जो आपने ऊपर में लिया था, ठीक है। ये नाइन होगा, ये भी नाइन, और उसमें आप माइनस कर देना उन नंबर्स को जो जीरो से स्टार्ट होते हैं, क्योंकि जीरो से जब स्टार्ट होंगे तो डेफिनेटली क्या होगा, वो आपका उतने डिजिट का नंबर नहीं रह जाएगा ना, ये आप जानते हो, ठीक है। तो जीरो से स्टार्ट वाले को हटाएंगे तो कुछ करेंगे नहीं, एन के जगह पे आप क्या कर देना, एन माइनस वन पुट कर देना, ठीक है। तो ये एन माइनस वन का फैक्टोरियल आपका एन माइनस टू का फैक्टोरियल हो जाएगा। सम ऑफ डिजिट तो वही रहेगा, क्योंकि सम ऑफ डिजिट आपका जीरो की वजह से कोई फर्क नहीं पड़ता, जीरो जोड़ दो भी दोगे तब भी वही रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका एन के प्लेस में अगेन क्या हो जाएगा, एन माइनस वन हो जाएगा, ये आपको दिख रहा होगा, ठीक है ना। इस फॉर्मूला को हम लोग यूज़ करेंगे, अगर जीरो रहेगा तो ये नीचे वाला लगेगा, जीरो अगर नहीं रहेगा तो ऊपर वाला लगेगा, राइट। क्लियर है जी। अच्छा, तो अब थोड़ा सा चलो फॉर्मूला को फ्रेश कर लेते हैं, ठीक है, विदाउट विदाउट रिपीटेशन और विथ रिपीटेशन वाला। तो यहाँ पे रिजल्ट आप देख लो। तो अगर रिपीटेशन अलाउड नहीं है जैसा कि ऊपर में था, तो हमारा जो फॉर्मूला आया वो ये कि हम लोग क्या करेंगे, ये नंबर ऑफ अकरेंस से, ये एक्चुअली क्या है, ये एक्चुअली है नंबर ऑफ अकरेंस, कंसेप्ट भी याद रखिएगा ना, नंबर ऑफ अकरेंसेज है, एन माइनस वन से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे सम ऑफ डिजिट को और इनटू दिस, तो ये आपका क्या आ जाएगा, sum of all n digit number formed by non zero digits, right. और अगर आपको निकालना है sum of all n digit number formed including zero digit, अगर आपको जीरो भी एक डिजिट दे रखा है और उस केस में आपको sum of all n digit number निकालना है, तो आपको क्या करना है, जैसा मैंने ऊपर में बताया, ये आपको एन के जगह पे एन माइनस टू, एन के जगह पे एन माइनस वन रख करके आपको माइनस कर देना है, तो आपको निकल जाएगा, राइट। ये तो आपने ऊपर में देख ही लिया। अब चलो अब देखते हैं कि अगर रिपीटेशन अलाउ है तब क्या होगा। अगर रिपीटेशन अलाउड है, ठीक है, तो जो sum of all n digit number है नॉन जीरो, जिसमें सारे नॉन जीरो होंगे, तो नॉन जीरो डिजिट का जो जो भी नंबर बनेगा उसका सम क्या होगा, तो ये हो जाएगा आपका sum of digit into n का power n minus one into ten to the power n minus ten to the power n minus one, ठीक है, इंटू नाइन, ये हो जाएगा। अब देखो बिल्कुल लॉजिक से आप याद रख सकते हो ना, बिल्कुल लॉजिक से, ठीक है। अगर आप याद करोगे तो आपको सिस्टमेटिक याद हो जाएगा, एक फॉर्मूला आपको याद रखना है। देखो हम लोगों ने ये देखा कि विदाउट रिपीटेशन वाले केस में क्या फॉर्मूला आया था, ये फॉर्मूला आया था, ठीक है। सिंपली अगर नॉन जीरो डिजिट है तो यही आया था ऊपर में। तो आपको अगर रिपीटेशन अलाउ है तो आपको पता है कि जब रिपीटेशन अलाउ होता है तो अगर पहले के लिए अगर मान लो सपोज करो, ठीक है, इसके लिए अगर एन तरीका है तो इसके लिए भी एन, इसके लिए भी एन, यहाँ पे एन का पावर वाला केस आता है, राइट। तो यहाँ पे क्या होगा, सम ऑफ डिजिट तो आपका रहेगा ही रहेगा सेम, एन का पावर एन माइनस वन ले लेना है, ठीक है, एन का पावर एन माइनस वन, क्योंकि आपको क्या नंबर ऑफ अकरेंस से मल्टीप्लाई करना होता है, याद रखिएगा, number of occurrences, okay, number of occurrences. और रिपीटेशन वाले केस में क्या होगा, टोटल जो आपका आएगा वो आ जाएगा एन का power n, total number, total number ये आ जाएगा, ठीक है।
और फिर आप के पास में अगर सारे ही नॉन जीरो हैं तो आप उसको फिर एन से डिवाइड करोगे, ठीक है, since occurrences of each is equally likely, तो आपका ये आ जाएगा एन का पावर एन माइनस वन। तो बिल्कुल आप लॉजिकली याद याद रख सकते हो कि यहाँ पे क्या था, यहाँ पे आपका था फैक्टोरियल एन बाई एन आया था, इसका वैल्यू ये आपने लिया था। यहाँ पे आपका आएगा एन का पावर एन, चूंकि रिपीटेशन में एन का पावर एन होता है जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है, डिवाइडेड बाई एन, तो ये occurrence occurrence of each digit निकल जाएगा आपका। तो आपको इससे बस मल्टीप्लाई करना होता है और वही सेम आपको आ, सारे ही प्लेस के लिए ऐड करना है, तो आप सिंपली इससे मल्टीप्लाई कर दोगे आपका निकल जाएगा। तो बिल्कुल लॉजिकल देखो आपको याद रहेगा, ठीक है। और अगर मान लो उसमें जीरो भी शामिल है, जीरो भी शामिल है तो आपका ये फॉर्मूला बन जाएगा। इसमें क्या है, अगर जीरो शामिल है तो आपको पता है कि जहाँ जीरो शामिल होता है तो मैं पहले प्लेस में जीरो तो नहीं रख सकता, ठीक है, बाकी में मैं रख सकता हूँ, तो यहाँ पे मैं नहीं रख सकता, इसलिए अब यहाँ पे जो है थोड़ा सा अलग हो जाएगा, राइट। जैसे n का पावर n माइनस वन मिल रहा था पूरे के लिए, तो अब इतने के लिए क्या मिलेगा, n का पावर n माइनस टू मिलेगा, जो नंबर ऑफ अकरेंस है, ठीक है। अब पहला वाला के लिए क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका n का power n minus one, number of occurrence जैसा यहाँ पे निकाला था, ठीक है। तो नंबर ऑफ अकरेंस से आप मल्टीप्लाई करोगे जो आपका last most last most place है, ठीक है। तो लास्ट मोस्ट प्लेस क्या होता है, अगर आप एन डिजिट पे काम कर रहे हो तो वो ten to the power n minus one होता है, होता है ना, जैसे पहला होता है वन, दूसरा टेंथ, फिर आपका हंड्रेड प्लेस, फिर आपका थाउजेंड प्लेस, ठीक है। तो सबसे लास्ट वाला क्या होगा, अगर मान लो एन वाला है तो वो ten to the power n minus one का प्लेस होता है, ठीक है। तो लास्ट मोस्ट प्लेस के वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे उसको, राइट। और फिर उसके बाद जो रिमेनिंग है, तो रिमेनिंग में आप जीरो रख सकते हो, तो जीरो रख सकते हो, यानी आप इस फॉर्मेट पे ये चलेगा। तो सिंपली यहाँ पे देखो एक चूंकि कम हो गया है, ठीक है, तो एन का एन माइनस वन आगे लगेगा, एन का पावर एन के जगह पे एन माइनस वन लगा देना, तो एन माइनस टू, ठीक है, यहाँ पे भी आपका आ जाएगा ten to the power n minus two, चूँकि एन माइनस वन आपने तो यहाँ पे ले ही लिया है, ठीक है ना, क्लियर है। तो बिल्कुल लॉजिकल आप देख सकते हो, बहुत लॉजिक से याद रहता है, कोई मुश्किल नहीं है फॉर्मूला याद रखना, याद रखोगे तो आपको एग्जाम में काफ़ी जल्दी बन जाएगा। बट हम लोग पहले देख लेते हैं कि कॉन्सेप्ट से अगर आपको क्वेश्चन बनाना है तो कैसे बनाना है। आइए देखते हैं, यहाँ पे एक क्विक एग्जाम्पल हमारे पास में है, मैंने बना के रखा है ताकि आपको टाइम ना लगे। Find sum of all five digit number formed by the digit two four six eight zero. मैंने पहला जो केस लिया है उसमें जीरो भी शामिल है, ठीक है, यानी सारे ही नॉन जीरो डिजिट नहीं है, इंक्लूडिंग जीरो वाले हैं। When number one repetition of digit is allowed, पहला केस क्या है, रिपीटेशन ऑफ डिजिट आपका अलाउ है। Number two repetition is not allowed, ठीक है, बारी बारी से बात कर लेते हैं। देखो यहाँ पे पहले तो हम लोग ये देख लेंगे कि इस फाइव डिजिट से तो टोटल कितना नंबर बन सकता है। तो आप डेफिनेटली देखोगे कि फाइव डिजिट का अगर बनाना है तो ये देखो हो गया आ, मेरे पास में फाइव बॉक्सेस, ठीक है। तो पहले को फिलअप करने का सिर्फ मेरे पास में चार तरीका होगा, कोई भी मैं ये चूँकि फाइव डिजिट बनाना है तो मैं जीरो नहीं जीरो जीरो नहीं रख सकता, ठीक है। बाकी बच गए फोर प्लेस, और डेफिनेटली किसी एक से पुट करने के बाद में मेरे पास में रिमेनिंग फोर डिजिट बचेंगे, तो इसको मैं फोर पी फोर यानी फैक्टोरियल फोर तरीके से अच्छा रिपीटेशन अलाउ वाली बात हो रही है, ठीक है, चलो ठीक है, कोई इशू नहीं है। अगर रिपीटेशन अलाउ है तो इसका मतलब है कि अब जीरो को लेकर के मैंने दो को लिया है अगर पहले वाले में तो बाद में भी ले सकता हूँ चूँकि रिपीटेशन अलाउ है। तो अब सबके लिए कितना होगा, पाँच पाँच तरीका होगा ना, ठीक है, क्योंकि अब मैं जीरो भी रख सकता हूँ तो रिपीटेशन अलाउ है। सो टोटल जो यहाँ पे आ जाएगा वो आ जाएगा फोर फाइव का पावर फोर दिस वन, ठीक है, ये टोटल नंबर्स जो फॉर्म्ड करेंगे। अब देखो, अब मैं क्या देखूंगा कि यहाँ पे जो नंबर है टू फोर सिक्स एट, ठीक है, ये क्या है, ये equally likely to be chosen है, ठीक है, फॉर द फर्स्ट डिजिट। पहले प्लेस में मैं इसमें से किसी एक को भी रख सकता हूँ, राइट। तो पहले प्लेस में जो नंबर ऑफ अकरेंसेज होगा ऑफ दिस डिजिट वो क्या हो जाएगा, ये चूंकि चार डिजिट है तो पच्चीस सौ को चार से भागा कर दीजिए तो सिक्स छः सौ पच्चीस आ जाता है, ठीक है। तो six hundred twenty five occurrences of each number in ten thousand position. देखो ये पोजीशन आपका कहलाएगा यूनिट, ये आपका कहलाएगा टेन पोजीशन, ये आपका कहलाएगा हंड्रेड पोजीशन, ये आपका कहलाएगा थाउजेंड पोजीशन, ये कहलाएगा मेरा टेन थाउजेंड पोजीशन। ये क्या कहलाएगा, टेन थाउजेंड पोजीशन, कौन जो सबसे आपका लेफ्ट मोस्ट है, ठीक है, सबसे पहला वाला टेन थाउजेंड पोजीशन। और टेन थाउजेंड पोजीशन के लिए जो नंबर ऑफ अकरेंसेज है टू फोर सिक्स एट का वो क्या है, वो सिक्स टू फाइव है, ठीक है। तो मेरे को कुछ करना तो पड़ता नहीं है ना, नंबर ऑफ अकरेंसेस को क्या करना है, सम ऑफ डिजिट से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। चलो अब देखो, अब रिमेनिंग पोजीशन के लिए, ये तो हो गया फर्स्ट प्लेस का बात। रिमेनिंग पोजीशन के लिए अब मैं किसी को भी रख सकता हूँ, ठीक है, is equally likely to be chosen, किसी को भी ले सकता हूँ। अब यहाँ पे फाइव फाइव डिजिट आ गए तो पच्चीस सौ जो टोटल नंबर था, टोटल नंबर को पाँच से डिवाइड करेंगे तो पाँच सौ आ जाएगा। तो five hundred occurrences for each number for the second to last place, ठीक है, यानी सबसे पहला वाला छोड़ करके सेकेंड से स्टार्ट करके लास्ट पोजीशन तक आप इसमें से कुछ भी रखोगे तो ये जो नंबर्स आएंगे वो पाँच फाइव हंड्रेड अकरेंसेज होंगे, पाँच फाइव हंड्रेड टाइम्स तक आएंगे, ठीक है। तो अब टोटल नंबर जो जो का जो सम आएगा वो सिंपली क्या हो जाएगा, तो सिक्स टू फाइव, ठीक है, ये मेरा जो है फर्स्ट पोजीशन के लिए जो नंबर ऑफ अकरेंसेस था इंटू सम ऑफ डिजिट और इंटू टेन थाउजेंड, वो जो प्लेस वैल्यू है तो प्लेस वैल्यू से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ये मैंने आपको शुरू में बता दिया, ठीक है। ये हो गया आपका सबसे लेफ्ट मोस्ट प्लेस के लिए, ओके। अच्छा, उसके बाद उसके बाद जो बाकी प्लेसेस है उसमें अकरेंसेस फाइव हंड्रेड है, सम ऑफ डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे और जो बच गए प्लेस वो कौन है, यूनिट टेन हंड्रेड और थाउजेंड, ठीक है, इसको ले लेंगे। इसको आप बस कुछ करना नहीं है, सम ऑफ डिजिट ले लेना आप। सम ऑफ डिजिट लोगे तो क्या आएगा, सम ऑफ डिजिट आपका सिंपली क्या है, आ, तो टू फोर सिक्स और एट, यही है जी दोनों में, ठीक है। जीरो से तो कोई फ़र्क पड़ता नहीं है, तो बाद में जीरो नहीं भी लिखो तो कोई इशू नहीं है, ठीक है। बस सम ऑफ डिजिट आपका डेफिनेटली वही होगा जो नॉन जीरो डिजिट से आपको मिलने वाला है। सोल्व कर लेना, आपको ये आंसर आ जाता है, राइट।
तो बहुत क्विकली आपने रिपीटेशन विथ रिपीटेशन आपने निकाल लिया। अब मान लो अगर रिपीटेशन अलाउ नहीं है तब कैसे करेंगे? रिपीटेशन अगर अलाउ नहीं है भाई तो फिर से चूंकि मेरे को बनाना क्या है फाइव डिजिट नंबर, तो फाइव डिजिट नंबर के लिए मैं जो फर्स्ट प्लेस है उसको either of this number put up कर सकता हूँ, so there be four way. Okay, अब चूंकि रिपीटेशन अलाउ नहीं है तो बाकी में अब जीरो भी आ गया और इसमें से मेरे को अगेन बच जाएंगे थ्री, कोई भी थ्री को मैं फिर इधर रख सकता हूँ। तो मेरे पास में अब फोर प्लेसेस है और फोर रिमेनिंग डिजिट होंगे इंक्लूडिंग जीरो, तो उसको मैं फोर पी फोर वे से पुटअप कर सकता हूँ, ठीक है, since repetition is not allowed. So जो total number of five digit number बनेंगे वो क्या बनेंगे, वो बनेंगे four into four P four, that means factorial four, तो आपको ये वैल्यू नाइन्टी सिक्स आ जाता है, राइट। अब देखो यहाँ पे हम लोग ये देख रहे हैं कि जो टू फोर सिक्स एट है वो क्या है, वो इक्वली लाइकली है to be chosen for the first place, जैसे ऊपर में था। अब टोटल नंबर नाइन्टी सिक्स है और ये चार फिगर है, तो नाइन्टी सिक्स बाई फोर करेंगे तो twenty four occurrences for each of digit in the ten thousand place, तो ये तो बहुत जल्दी निकल गया। अब चलिए रिमेनिंग की बात कीजिए, तो रिमेनिंग जो पोजीशन है वो थोड़ा सा ध्यान देने वाला है, ठीक है। Now for remaining position each number, ये जो नंबर है जीरो फोर सिक्स एट, ठीक है। अब देखो, अब डिपेंड करेगा ना आपका, अगर आपने पहले प्लेस में टू रख दिया, पहले प्लेस जैसे मान लो मेरे पास में है ये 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 ये, ठीक है, मैंने पहले प्लेस में क्या रख दिया, मान लो टू रख दिया, ठीक है। तो अब मैं टू तो कहीं और नहीं रख सकता क्योंकि रिपीटेशन अलाउ नहीं है, तो ये जो है जीरो फोर सिक्स एट, ठीक है, तो ये क्या होगा, तो जीरो फोर सिक्स एट को मैं इक्वली लाइकली कहीं भी ले सकता हूँ from second to last place, ठीक है, सेकेंड प्लेस से लेकर के ये सेकेंड प्लेस है, ये आपका लास्ट प्लेस है, ठीक है, ऐसे और ऐसे बोलोगे तो ये यूनिट प्लेस है आपका, ये क्या है, ये आपका टेन हंड्रेड, ये आपका थाउजेंड प्लेस है, ठीक है ना। तो दोनों याद रखना, सेकंड प्लेस का मतलब होता है इधर से बोलते हैं तो इसको फर्स्ट बोलते हैं, इसको सेकंड बोलते हैं, राइट, ये सब आप पहले जानते होंगे। चलो आगे बात करते हैं। तो अगर मैं टू से स्टार्ट करता हूँ तो फिर इनका, और अगर मैं फोर से स्टार्ट करता हूँ तो फिर इनका इक्वली लाइकली होगा। ये मैंने कर दिया, मतलब वही सेम स्टेटमेंट है जो ऊपर लिखा हुआ है। अगर मैं फोर से स्टार्ट करता हूँ तो zero two six eight equally likely to be chosen for second to last place. If we start with six then zero two four eight the remaining digits are equally likely to be chosen for second to last place. If we start from eight then zero two four six is equally likely to be chosen for second to last place. ये चार तरह के केसेस बनेंगे, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको अच्छे से समझना है। देखो यहाँ पे ये है कि जैसे मैं टू से बात करूँ, अगर मैं टू से स्टार्ट करता हूँ ना तो टू से मैंने बस डिस्टिंक्ट नंबर लेने का कोशिश किया, ध्यान दीजिएगा ना यहाँ पे। तो अगर मैं टू से स्टार्ट करता हूँ तो टू से स्टार्ट करने पर जो आ, हर पोजीशन पे जो आपको डिफरेंट डिजिट मिलेगा तो वो इस तरह का नंबर बन रहा है, राइट, समझिएगा। हाँ, इसी तरीके से मैं फोर से स्टार्ट करूँगा, सिक्स से स्टार्ट करूँगा, एट से स्टार्ट करूँगा, तो डिफरेंट डिजिट वाले केस में ये, तो मैंने ये इसलिए लिया कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, राइट, कि जब हम लोग सारे ही डिजिट का सम निकालेंगे, चूँकि हमको क्या करना, हमको हमको किसी प्लेस में ये चेकआउट करना है कि जो नॉन जीरो डिजिट है उसका अकरेंस क्या है। तो जीरो वाले से तो आपको कोई फ़ायदा नहीं है, आपको नॉन जीरो ही आपको ये करना पड़ता है, ठीक है। अच्छा देखो ये इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, इंपॉर्टेंट भी इसलिए हो जाता है ना कि जीरो वाले का अकरेंस कभी कभार क्या होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है। तो अगर जीरो वाले का आप अकरेंस ले लोगे, नंबर ऑफ अकरेंस, और उससे काम करोगे तो गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि जीरो से सम पर कोई फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, लेकिन अकरेंसेस तो इंपॉर्टेंट है। तो मैं जीरो वाले के अकरेंस को हम लोग क्या करते हैं, इग्नोर कर देते हैं, इसलिए कि जीरो को कितना बार भी मल्टीप्लाई करो वो जीरो ही आएगा। तो हमको जो नंबर ऑफ अकरेंस है, नंबर ऑफ अकरेंसेस, ठीक है, कि कौन सा डिजिट कितना बार आ रहा है, तो वो हमको नॉन जीरो से मतलब है, जीरो से मतलब हमको नहीं है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जीरो वाले को हटा दूंगा ताकि सिर्फ नॉन जीरो का अकरेंस बचे, और नॉन जीरो का जब सिर्फ अकरेंस बचेगा तो हम लोग जब उसको नॉन जीरो के अकरेंस को जब मल्टीप्लाई करेंगे सम ऑफ डिजिट से, क्योंकि सम ऑफ डिजिट में तो फर्क पड़ेगा नहीं, जीरो है चाहे नहीं है, ठीक है, तो वो आपको क्या आएगा, वो आपको एग्जैक्ट सम देगा। तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे चूंकि जीरो भी है तो मैं ये बोलना चाह रहा था कि ये टू वाला देख लिया आपने, ये चार नंबर का मैंने एग्जाम्पल लिया है, हालांकि टू से स्टार्ट होने होने वाले और भी ज़्यादा नंबर होंगे, डेफिनेटली होंगे, ठीक है। और कुल कितने नंबर होंगे तो ये भी आपको पता है कि यहाँ पे आप देख सकते हो फैक्टोरियल फोर बन जाएगा ना, अगर टू से स्टार्ट होता है तो चौबीस नंबर होंगे। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ चार ही नंबर लिखा है जो टू से स्टार्ट हो रहा है, राइट, ठीक है। लेकिन मैं दिखाना ये चाहता हूँ कि इन सारे नंबर्स को आप देखो, जैसे मैं एग्जाम्पल ले लूँ टू ज़ीरो, इसी को ले लेता हूँ, ठीक है, मैं ले लेता हूँ two zero four six eight, ये नंबर है, फोर से स्टार्ट हो रहा था, मैं ये ले लेता हूँ four zero two six eight. Six से स्टार्ट होने वाला नंबर मैं ले लेता हूँ six zero two four eight. Eight से स्टार्ट होना मैं ले लेता हूँ एट ज़ीरो, मैं अब समझा रहा हूँ, थोड़ा सा समझ लेना, बहुत ईजी लगेगा, right. Eight zero four two six, ये ये मैंने लिया। अब आप देखोगे कि यहाँ पे ये जो जीरो वाला आ रहा है, ठीक है, तो अब जैसे यहाँ पे ये भी नंबर तो आ सकता है ना, जैसे मैं इसको नहीं ले रहा अभी एट फोर जीरो टू सिक्स, ठीक है, ये नहीं, सारे नंबर पॉसिबल है, लेकिन जो जीरो जैसे चार बार पाँच बार आ रहा है तो इसका तो इससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। हाँ, लेकिन इस नंबर ऑफ अकरेंस को मैं हटाऊंगा ज़रूर, इसलिए कि अगर यहाँ पे जीरो वाले अकरेंस को ले लेंगे तो जीरो कभी कभार ज़्यादा ज़्यादा भी आता है, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे कि पूरे नंबर में मैंने जो लिखा हुआ है ना, तो जीरो चार बार आ रहा है, ठीक है। जबकि आपका मैक्सिममली जो सिक्स है वो तीन बार ही आएगा, आठ भी आपका तीन बार ही आएगा, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे आप देखो एट आपका कितना टाइम्स आ रहा है, एट आपका आ रहा है थ्री टाइम्स, ठीक है। अच्छा, मैंने एक इस पर एक जो है पार्टिकुलर एग्जांपल लिया है, ठीक है। मैं जैसे बात कर रहा हूँ, जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने दो से स्टार्ट होने वाला चार नंबर लिया था, ठीक है। तो इसी तरीके से चार से स्टार्ट होने वाला चार नंबर, आठ से भी स्टार्ट होने वाला चार नंबर, छः से भी स्टार्ट होने वाला चार नंबर, मतलब बारह नंबर की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। चूँकि इस तरह का आप ट्वेल्व नंबर लोगे तो उसमें क्या आएगा, सारा ही डिफरेंट हर जो है प्लेस पे आपको जो डिफरेंट डिजिट्स हैं वही आते हैं, तो यहाँ से आपको समझना आसान हो जाएगा, ठीक है। तो मैं ये बोलना चाह रहा था कि आप इसको इस तरह से बहुत ईजिली देख सकते हो। मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, जैसे देखो जीरो कितने बार आ रहा है, एक दो तीन चार, तो चार बार आ रहा है, ठीक है। सोलह की मैं बात कर रहा हूँ ना, चार नंबर दो का लोगे, चार नंबर चार का बनाओगे, चार नंबर छः से बनाओगे, छः से स्टार्ट होने से, और चार नंबर बनाओगे जो आठ से स्टार्ट हो रहा है, तो टोटल आपका हो गया सोलह नंबर। तो इन सोलह नंबर में जीरो आपका कितने बार आ रहा है, चार बार आ रहा है, ठीक है। आप देखोगे दो कितने बार आ रहा है, तो दो आपका तीन ही बार आ रहा है, चार भी आपका तीन बार ही आ रहा है, ठीक है, छः भी आपका तीन बार, आठ भी आपका तीन बार। तो आप देखोगे कि जब इस तरह का हम जब इस तरह का हम लोग, चूंकि हमारे पास में टोटल कितना नंबर था, तो टोटल हमारे पास में जो नंबर था वो था वो 96, ऊपर में आप लोगों ने देख लिया ना 96। तो अगर मैं 16 16 का बनाऊं ग्रुप, तो 16 16 का कितना ग्रुप बन जाएगा, सोलह छः छियानवे, छः ग्रुप बन जाएगा। तो मैं फॉर ईच 16 जो है नंबर्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो मैंने क्या लिखा है, for every 16 five digit number, मतलब मैं 16 नंबर लूँ, फाइव डिजिट वाले नंबर्स को 16 पीस लूँ, ठीक है। तो for each of position second to fifth, जो सेकेंड से लेकर के जो आपका सेकेंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ, हाँ सेकेंड से लेकर जो फिफ्थ पोजीशन है तो जीरो अपीयर होगा four times and each of digit appears three times, ये आप देख सकते हो, ठीक है। ये आपको इतना बड़ा एग्जाम्पल करने का जरूरत नहीं है, आपको यहीं से दिख जाएगा कि भाई मेरा जीरो तो चार बार आ ही सकता है, ठीक है। और मैं अगर ट्वेल्व नंबर की बात करूँ तो ठीक है, सॉरी सिक्सटीन नंबर की बात करूँ तो उन सिक्सटीन में जीरो चार बार आएगा, बाकी सारे तीन बार आएंगे, ठीक है जी। तो यहाँ से बिल्कुल अंडरस्टूड है और बहुत आसानी से आप देख सकते हो कि सेकंड से फिफ्थ पोजीशन तक मेरा जीरो चार बार आता है और मेरा जो नॉन जीरो डिजिट है वो तीन बार आता है। तो मेरे को मतलब है नॉन जीरो डिजिट से, तो मैं इसको निकाल लेता हूँ कि अगर सोलह में ये तीन बार आ रहा है तो टोटल जो छियानवे नंबर उसमें कितने बार आएगा, तो उसमें टोटल आ जाएगा 98 टाइम्स, ठीक है। आसानी से निकाल लोगे कि भाई 16 में थ्री टाइम्स आ रहा है तो वन में थ्री बाई सिक्सटीन हो गया, तो 96 में कितना हो जाएगा, तो three by sixteen into ninety six, ठीक है। तो आपको एटीन आता है, एटीन अकरेंसेस है, यानी एटीन बार, एटीन टाइम्स हर डिजिट आएगा, दो भी आएगा, चार भी आएगा, छः भी आएगा, एट भी आएगा, राइट। तो एक्चुअली जो सम ऑफ डिजिट है वो क्या हो जाएगा, तो सम ऑफ डिजिट जो है टू फोर सिक्स एट के लिए आप देखोगे तो वो क्या होगा, वो होगा आपका एटीन से मल्टीप्लाई होगा। तो हमको दोनों मिल गया है, ठीक है। पहला वाला आपका देखोगे लास्ट प्लेस, जो फर्स्ट प्लेस था, फर्स्ट प्लेस में राइट जो नंबर ऑफ अकरेंसेस था फॉर ईच डिजिट वो ट्वेंटी फोर, सम ऑफ डिजिट हमारा हो गया ये, और ये उसका हो गया प्लेस वैल्यू, ठीक है। उसके बाद आ, बाकी सारे प्लेसेस के लिए जो सम ऑफ डिजिट है वो ये है, और जो नंबर ऑफ अकरेंसेज है, नंबर ऑफ अकरेंसेज वो आपका आ गया है क्या for each non zero digit वो एटीन है, और ये आपका हो गया पोजीशन यूनिट टेन हंड्रेड और थाउजेंड। आप सबको निकाल लोगे और सबको आप जोड़ोगे तो आपको क्विकली आंसर ये आ जाता है, ठीक है जी। तो बहुत अच्छे समझना है, कोई मुश्किल नहीं होता है ये। हाँ, बट ये है कि आपको थोड़ा सा लगता होगा कि भाई थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो भाई कॉम्प्लिकेटेड कुछ नहीं है, ठीक है। इस चूँकि हम लोग इसको जब आपके या तो ये आईआईटी में आता है या तो आपको जेई एडवांस में अच्छे एग्जाम में आता है, तो उसमें आपको उतना टाइम भी देता है, ठीक है। आप इसको आराम से कर सकते हो, एक आध बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको मुश्किल नहीं होगा। अब यहाँ पे ये एम सी क्यूज़ आते हैं, मतलब आपको क्विक करना पड़ता है, तो मैंने क्विक के लिए भी तैयार रखा है हथियार को, ठीक है। तो ये क्विक वाला हथियार से करके देखते हैं, क्विक वाले हथियार से आपको क्या है ये विद इन द मिनट हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं हम लोग यहाँ पे, तो जो हम लोग फार्मूला पढ़े थे ना वहीं पे अप्लाई करेंगे और देखो बिंदास तरीके से इस क्वेश्चन को बनाने वाले हैं। देखते हैं रिजल्ट हमारा मैच करता है कि नहीं करता। देखो तो ये आ गया हमारा रिजल्ट का जगह, ठीक है, क्लियर है जी। तो रिजल्ट वाले में अप्लाई करके देख लेते हैं कि हमारा आंसर कितने आसानी से आता है। तो चलो थोड़ा सा जगह बना लेते हैं यहाँ पे हम लोग। तो चलिए इस क्वेश्चन को अब हम लोग करते हैं, ठीक है, यूजिंग रिजल्ट। यही हमारा क्वेश्चन था जिसमें हम लोगों ने इतना टाइम लगाया, बट देखते हैं हम लोग विद इन मिनट कैसे हम लोग क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तो ये है हमारा टू फोर सिक्स एट जीरो से आपको फाइव डिजिट नंबर के सारे सम निकालने हैं, ठीक है, जो भी नंबर्स फॉर्म करेंगे। अगर रिपीटेशन आपका अलाउड है तो चूंकि देखो ये जीरो के साथ ये नंबर है और रिपीटेशन वाला केस है, तो ये हम यहीं पे जो फॉर्मूला है यही अप्लाई करेंगे, सिंपली ये वाला, और काम हो जाएगा। तो देखो सम ऑफ डिजिट कर लो, तो sum of non zero digit क्या हो जाएगा यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, ये आपका आ जा रहा है एट एट सिक्स सिक्स, ठीक, ट्वेंटी आ जा रहा है, ठीक है। तो ये आपका हो गया सम ऑफ डिजिट यहाँ पे ट्वेंटी इंटू, चलो एन का पावर एन माइनस वन, तो यहाँ पे जो एन है वो टोटल फाइव डिजिट है, सो फाइव का पावर यहाँ पे आपका हो जाएगा four, right, into ten to the power n minus one, तो यहाँ पे आपका टेन टू द पावर हो जाएगा फोर प्लस, फिर आप देखोगे n minus one, so it is simply four, n five का पावर थ्री, और यहाँ पे आपका हो जाएगा ten to the power three minus one by nine.
एकदम क्विकली सोल्व करेंगे इसको, देखो क्या आता है, ये ट्वेंटी हो गया, ठीक है, फाइव का पावर फोर। अच्छा अब आप यहाँ पे चाहो तो आप फाइव का पावर थ्री को को कॉमन ले लो, थोड़ा सा स्मार्ट करोगे तरीके से तो जल्दी जल्दी बनेगा। तो फाइव का पावर थ्री डेफिनेटली हम लोगों का कॉमन है, ये भी कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। क्या बच रहा है, फाइव, यहाँ पे टेन का पावर फोर, तो वन टू थ्री फोर ये बच गया। चलो यहाँ पे प्लस, यहाँ पे देखेंगे हम लोग तो आपका फोर बच रहा है, ten to the power three minus one, तो ये एक्चुअली क्या आएगा, तो ये आपका आ जाएगा नाइन नाइन और नाइन डिवाइडेड बाई नाइन, तो ये आपका आ जाएगा वन वन और वन, राइट। तो फोर को आप इससे मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये हो जाएगा फोर फोर फोर, पूरा वैल्यू मिल गया जी। अब देख सकते हो यहाँ पे ये क्या हो जा रहा है, ये हो जा रहा है ट्वेंटी, ये आपका है वन टू फाइव और अंदर में आपका आ जा रहा है five four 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 four, right. बिल्कुल बहुत जल्दी हो गया आपका। अब देखो इसके बाद क्या करना है, आप इसको देखोगे तो यहाँ पे ये हो जाएगा आपका टू फाइव ज़ीरो और अंदर में फाइव फोर टाइम फोर टाइम्स है, ठीक है। अब इसको आप मल्टीप्लाई कर दो, बिल्कुल जो है इजीली आप मल्टीप्लाई कर पाओगे इसको, तो वैल्यू आपका आ जाएगा, आप करके देख लेना one three six one one double zero और एक जीरो पहले से था तो ये ये आपका आंसर आ रहा है one three six double one triple zero. अब आप जाके देख लो कि आपने जो बनाया था ना उसका क्या आंसर आया था। तो आप देख सकते हो कि जो हम लोगों ने इतना मेहनत किया था तो एग्जैक्टली मेरा वही आंसर आया था one three six double one four times zero, right, one three six double one और फोर टाइम्स जीरो यही आया था जी। आ, अच्छा एक टाइम्स जीरो आपका कम दिख रहा है क्या, तो कम तो नहीं दिखेगा। अच्छा यहाँ पे हम लोग देखो एक जीरो यहाँ पे छूटा हुआ है ना, क्योंकि two twenty into one two five है, राइट। तो चलो आ गया, तो बिल्कुल वही आंसर आना है, ठीक है। आप बिल्कुल केयरफुल रह के करोगे बहुत जल्दी आपका बन जाएगा। अब देखो अगर रिपीटेशन अगर अलाउड है, अगर रिपीटेशन क्या है अलाउड नहीं है, रिपीटेशन अगर अलाउड नहीं है तो हमारे पास में क्या फार्मूला है, तो हमारे पास में देखो फार्मूला है ये वाला, ठीक है जी, इंक्लूडिंग जीरो डिजिट के साथ में अगर आपके पास में रिपीटेशन नॉट अलाउड है तो आप इस फार्मूला से काम करोगे, ठीक है। तो इस फार्मूला से हम लोग यहाँ पे काम कर लेते हैं, चूँकि ये जीरो डिजिट वाला है आपके पास में, फाइव डिजिट है टू फोर सिक्स एट, तो देखिए हम लोग कैसे कर पाएंगे, आ, बिल्कुल आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। चलो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ वैल्यू को, देखो क्या आ जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा फैक्टोरियल फोर, चूँकि आपका एन फाइव है, सम ऑफ डिजिट आपका twenty into ten to the power five minus one by nine ये आ गया। इसमें आपको माइनस करना है तो एन माइनस टू यानी factorial three, sum of digit again आपका ट्वेंटी और ये आपका आ जाएगा ten to the power four minus one by nine. तो याद रखना भी ईजी है ना। अब देखो तो इसमें क्या है, तो ये आपका हो गया फैक्टोरियल फोर कितना हो गया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आ जाएगा फोर एट और ज़ीरो, ठीक है।
क्लियर है? ये क्या होता है, तो यहीं पे मैं लिख देता हूँ ten to the power five minus one क्या आएगा, तो आपका आ जाएगा nine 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 nine, right, ये आएगा जी फाइव टाइम्स नाइन आ जाएगा और डिवाइडेड बाई नाइन, तो ये आपका आ जाएगा five times one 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 one, ठीक है। अच्छा माइनस, इसमें माइनस करना है, फैक्टोरियल थ्री है, ये ट्वेंटी है, तो ये हो गया आपका वन ट्वेंटी, ओके। इसमें मल्टीप्लाई करना होगा तो ये इसका वैल्यू आपका आ जाएगा nine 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 nine, four times nine आएगा, ठीक है, बाई नाइन से डिवाइड करोगे तो वन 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 वन। अब देख लो कि आपका वैल्यू क्या आता है, बिल्कुल क्विकली आप निकाल पाओगे, ठीक है। मान लो आप फोर्टी एट को मल्टीप्लाई करते हो फाइव टाइम्स वन से, तो ये आपका आ जाता है five three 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 two eight zero, ये आ जाएगा। अब इसको आप मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, फोर टाइम्स वन को ट्वेल्व से, आ, तो आपका ये वैल्यू आ जाएगा one three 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 two zero, ये आएगा, ठीक है। ओके, तो अब देख सकते हो आप डेफिनेटली कि दोनों का डिफरेंस क्या आ रहा है, तो ज़ीरो ज़ीरो एट टू हो गया आपका six nine, again nine, again nine, again one, five one triple nine six zero. अब देख लेते हैं क्या आंसर आया था वहाँ पे हमारा, तो five one triple nine six zero, right, यहीं पे है, चलो ये दिख जाएगा अब हम लोगों को, yes five one triple nine six zero. तो एग्जैक्टली देखो सेम आंसर आ रहा है, तो बहुत मज़ा आता है बनाने में। आप डेफिनेटली इस तरह से करोगे तो आपको एग्जाम में जल्दी बन जाएगा, ठीक है। तो ये एम सी क्यूज़ के फ़ायदे हुए कि आप रिजल्ट से यूज़ कर सकते हो, काफ़ी जल्दी आपका बनता है। अनदर क्विक एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग यहाँ पे। देखो दूसरा यहाँ पे एग्जाम्पल मैंने लगा के रखा है, जहाँ पे आपको और भी ईजी कर दिया है कि आपको सिर्फ जो है नॉन जीरो डिजिट ही दे रखा है, ठीक है। तो अगर नॉन जीरो डिजिट अगर दे रखा है, और ज़्यादातर एम सी क्यूज़ एग्जाम में इसी तरह के आते हैं जिसमें आपको जीरो का लफड़ा ना रहे, तो चलो कोई इशू नहीं है, दोनों आसानी है। तो ये फाइव डिजिट नंबर्स बनाएंगे, ठीक है, जितने नंबर बनते हैं सबका सम निकालना है। रिपीटेशन अगर अलाउड नहीं है तो आप क्विकली फार्मूला अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, ये वाला, ठीक है, चूँकि इसमें जीरो नहीं है तो ये जो है ऊपर में मैंने जीरो वाला केस लिया था, तो जीरो के लिए अलग फार्मूला है, आपको पता है विद द जीरो, और विदाउट जीरो के लिए अलग फार्मूला है। जो ऊपर में मैंने लिखा था वहीं पे मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है, ठीक है। अगेन सम ऑफ डिजिट देखो क्या आ जाएगा इसका, तो one plus three plus five plus seven plus nine क्या आ जाता है, फोर और five nine seven sixteen twenty five, तो ये आपका हो गया twenty five, right. N minus one हो जाएगा फैक्टोरियल फोर, चूँकि आपका एन यहाँ पे क्या है फाइव डिजिट है, so it is factorial four, और यहाँ पे आपका हो जाएगा ten to the power five minus one by nine. बिल्कुल क्विकली करेंगे, ट्वेंटी फाइव है, ये आपका ट्वेंटी फोर हो गया फैक्टोरियल फोर, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ जाएगा one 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 five times, जैसा हम लोग अभी ऊपर में देखे थे, ठीक है। अब आप इसको कुछ नहीं करना, बस आप मल्टीप्लाई कर देना। मल्टीप्लाई करने के बाद आपको ईजिली इसका आंसर आ जाएगा six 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 double zero, ये आपका आंसर आएगा, ठीक है। बिल्कुल आप इसको मैच करके देख सकते हो, यही आपका आंसर आता है, राइट। अच्छा, अब देखते हैं हम लोग कि अगर रिपीटेशन अलाउ है तो उसके लिए ये फॉर्मूला था, ठीक है। इसमें आप अप्लाई करोगे तो ये हो गया ट्वेंटी फाइव, एन का पावर एन माइनस वन, तो फाइव का पावर ये फोर हो जाएगा, ओके। फिर यहाँ पे अगेन वही वैल्यू आने वाला है one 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 one, तो यहाँ पे twenty five into six two five हो जाएगा आपका ये, ठीक है, वन वन वन। तो अभी जो हम लोगों का आंसर आ जाएगा तो ये क्या आ जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारा, इसको आप मल्टीप्लाई कर लेना, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा one seven three six zero nine three seven five, right, सही है जी। सम ऑफ डिजिट होता है, ये आपको नंबर ऑफ अकरेंस होता है, मैंने पहले ही बताया। यहाँ पे आप बिल्कुल देख सकते हो, ठीक है। अगर आप कॉन्सेप्ट लगाओगे, मान लो आपको फॉर्मूला याद नहीं है, तो कॉन्सेप्ट भी काफ़ी ईजी है, और जो रिपीटेशन वाला क्वेश्चन आता है वो थोड़ा सा ईजी रहता है, क्योंकि रिपीट कर रहा है तो कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। इसलिए कि सब जगह तो डिजिट का सम आपका ट्वेंटी फाइव ही आएगा, नॉन जीरो है तो, और सब जो है कितने टाइम्स आएंगे, तो टोटल जो नंबर यहाँ पे बन रहे हैं वो टोटल नंबर्स क्या बनेंगे, रिपीटेशन अलाउड है तो फाइव का पावर फाइव बनेगा, ठीक है। अब इसमें जो नंबर ऑफ अकरेंसेज होगा फॉर ईच डिजिट वो कितना हो जाएगा, तो फाइव डिजिट है तो फाइव का पावर फाइव बाई फाइव यानी फाइव का पावर फोर होगा। नंबर ऑफ अकरेंसेस आपका ये हो गया, सम ऑफ डिजिट आपका ये हो गया, और ये आप प्लेस वैल्यू से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, सारे ही प्लेस वैल्यू से, और सम करोगे तो आपको डेफिनेटली यही आएगा। फिर आपको फाइनली क्या करना है, इसको पूरा को मल्टीप्लाई कर देना है, मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो आपका आंसर यही आ गया जो मैंने लिख दिया। तो मुश्किल नहीं है इस तरह का क्वेश्चन, ठीक है। आप अगर रिजल्ट से करोगे तो जल्दी बनेगा। आई होप आपको कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया। अगर आप कॉन्सेप्ट से करना चाहते हो तो इस तरीके से आप कर पाओगे, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो आई होप आपको अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह बहुत सारा वीडियोज़ है, ठीक है, जिससे आप काफ़ी बेनिफिट ले सकते हो, तो इसको अपने फ्रेंड्स साथ शेयर भी करो। और अगर आप पूरा कोर्स करना चाहते हो तो आपको मेरे एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। वहाँ से आप मेरे एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो। और अगर आप नेट की तैयारी कर रहे हो, CSIR NET की, GATE की, आई I T JAM की तैयारी कर रहे हो, ओके, या आप मान लो P G T K V S की तैयारी कर रहे हो, NVS की या झारखंड PGT की, तो हर तरह का कोर्स वहाँ पे आपके लिए अवेलेबल है काफ़ी जेन्युइन रेट में। वहाँ से आप डेफिनेटली बाई करके बहुत अच्छे तरीके से सिस्टमेटिक लर्निंग कर सकते हो। आपको पीडीएफ मिल जाते हैं, आपको बहुत सारे सोल्व एमसीक्यूज मिल जाएंगे, तो आपको वहाँ से कॉन्फिडेंस भी आएगा, ठीक है। Thank you very much.